आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exams taiyari पर। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर नहीं है तो आप हमारे YouTube channel को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। आज मैं आपके लिए 17 सितंबर 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेके आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और अच्छे लेवल के लिए हैं जो आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। योशिहिदे सुगा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो दोस्तों किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि योशिहिदे सुगा, जो कि जापान देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं। योशिहिदे सुगा जो, जो कि शिंजो आबे का स्थान लेंगे। क्वेश्चन में बात हुई है जापान की, तो जापान एशिया महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी टोक्यो है और यहाँ की करेंसी जापानी येन है। अगला क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक के नए कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों कौन नियुक्त हुए हैं? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी कि एशियाई विकास बैंक के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में समीर कुमार खर्रे को नियुक्त किया गया है। समीर कुमार खर्रे उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस असम केडर के अधिकारी हैं। वर्तमान में वित्त मंत्रालय के तहत आर्थिक मामलों के विभाग में अतिरिक्त सचिव है। क्वेश्चन में बात हुई है एडीबी की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसे हिंदी में कहते हैं एशियाई विकास बैंक। इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 को हुई थी। इसका मुख्यालय मनीला जो कि फिलीपींस में है। और दोस्तों मनीला में किसका अनुसंधान केंद्र है? चावल का अनुसंधान केंद्र भी कहाँ पे? मनीला में है। और दोस्तों इसके अध्यक्ष कौन है? इसके अध्यक्ष है मासुगु असाकवा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री महिला कल्याण योजना को शुरू किया है? तो दोस्तों किस राज्य ने शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि गुजरात राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री महिला कल्याण योजना को शुरू किया है। सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी के समय महिलाओं में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री महिला कल्याण योजना को शुरू किया गया है ताकि महिलाएं आत्मनिर्भर बन सकें। क्वेश्चन में बात हुई है गुजरात राज्य की, तो इसकी राजधानी गांधीनगर है। इसके मुख्यमंत्री विजय रूपाणी है। यहाँ के गवर्नर आचार्य देवव्रत है। यहाँ के मुख्य न्यायाधीश विक्रम नाथ है। और गुजरात का एक पड़ोसी देश है, तो यह पड़ोसी देश पाकिस्तान है। गुजरात के तीन पड़ोसी राज्य हैं, तो ये राज्य कौन कौन से हैं? राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र हैं। गुजरात के लोकसभा से 26 सीटें हैं, राज्यसभा से 11 सीटें हैं और विधानसभा से एक सौ बयासी सीटें हैं। गुजरात के समुद्र तट की रेखा सबसे लंबी है और इसकी लंबाई 1214 किलोमीटर है। Gir forest national park, black buck national park, Vansda national park, Gulf Kutch marine national park, यह सभी गुजरात के महत्वपूर्ण नेशनल पार्क हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास इसे शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन मिल सके और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो प्रोवाइड करने का प्रयास कर सकूं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 15 सितंबर को मनाया गया है। लोकतंत्र का मतलब क्या होता है दोस्तों? जनता का जनता के लिए जनता द्वारा शासन। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोकतंत्र के सिद्धांतों को बढ़ावा देना और लोकतंत्र को मजबूत बनाना है। सितंबर महीने के महत्वपूर्ण दिवस देख लेते हैं। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह दिवस मनाया जाता है 1 सितंबर से 7 सितंबर तक। 2 सितंबर को मनाया जाता है जापान पर विजय दिवस। 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है। 3 सितंबर को गगनचुंबी दिवस मनाया जाता है। 5 सितंबर को चैरिटी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। 5 सितंबर को शिक्षा दिवस भी मनाया जाता है। 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। 8 सितंबर को ही विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस भी मनाया जाता है। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया जाता है। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। 15 सितंबर को अभियंता दिवस मनाया जाता है। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस भी मनाया जाता है। 16 सितंबर को मलेशिया दिवस मनाया जाता है। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। 19 सितंबर को national talk like a parent day भी मनाया जाता है और 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। अगर दोस्तों ये पूछ लिया जाए कि अंतर्राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस कब मनाया जाता है, तो दोस्तों अभियंता दिवस का मतलब भी यही होता है, यानी कि इंजीनियर दिवस। अगला क्वेश्चन है, 21 सितंबर को विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाता है। 22 सितंबर को रोज डे मनाया जाता है। 26 सितंबर को यूरोपीय भाषा दिवस मनाया जाता है। 26 सितंबर को विश्व गर्भ निरोधक दिवस मनाया जाता है। 26 सितंबर को विश्व समुद्र दिवस मनाया जाता है। 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। 28 सितंबर को विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है। 29 सितंबर को विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है और 30 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? दोस्तों कौन नियुक्त हुए हैं? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि विश्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में राजेश खुल्लर को नियुक्त किया गया है। राजेश खुल्लर जो कि उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं, वर्तमान में हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के प्रधान सचिव भी हैं। क्वेश्चन में बात हुई है विश्व बैंक की, तो विश्व बैंक की स्थापना जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को हुई थी। इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। इसके एमडी एंड सीएफओ हैं अंशुला कांत। इसके अध्यक्ष हैं डेविड मालपास। अगला क्वेश्चन है, किसे Euro Money awards of excellence 2020 द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों किसे सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि आदित्य पुरी को यूरोमनी अवार्ड्स ऑफ एक्सीलेंस 2020 द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है।
आदित्यपुरी HDFC bank के प्रबंध निर्देशक हैं। लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक परिषद निकाय का सदस्य बना है? तो दोस्तों कौन सा देश बना है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि अपना देश भारत संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक परिषद निकाय का सदस्य बना है। भारत को आर्थिक और सामाजिक परिषद में महिलाओं की स्थिति पर काम करने वाले निकाय संयुक्त राष्ट्र commission on state of women का सदस्य चुना गया है। और दोस्तों नाम आया E C O S O C का, तो इसकी फुल फॉर्म होती है इकोनॉमी एंड सोशल काउंसिल। और दोस्तों इसमें भारत चीन को पछाड़कर इसमें अपना पद ग्रहण किया है। इसमें तीन देशों ने भाग लिया था, एक तो अफगानिस्तान ने भाग लिया था, एक चीन ने भाग लिया था और एक लिया था भारत ने। यानी कि अफगानिस्तान भी इसका सदस्य बन गया और भारत भी इसका सदस्य बन गया है, लेकिन चीन इसका सदस्य नहीं बन पाया है। क्वेश्चन में बात हुई है यूएन की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशन, इसे हिंदी में कहते हैं संयुक्त राष्ट्र। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और इसके सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे है और एक सौ तिरानवेवां देश दक्षिणी सूडान था। इसके अध्यक्ष एंटोनियो गुटेरेस। अगला क्वेश्चन है, किसने F one Tuscan grand prix 2020 का खिताब जीता है? तो दोस्तों किसने जीता है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि लुइस हैमिल्टन ने F one Tuscan grand prix 2020 का खिताब जीता है। टॉप तीन की बात कर लेते हैं। पहले स्थान पर रहे हैं लुइस हैमिल्टन जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर हैं और ये ब्रिटेन देश के हैं। दूसरे स्थान पर हैं वोल्टेरी वोटा जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर हैं और ये फिनलैंड देश के हैं। और तीसरे स्थान पर रहे हैं अलेक्जेंडर एल्बोन, रेड बुल के ड्राइवर हैं, ये ब्रिटेन देश के हैं। अगला क्वेश्चन है, इमामी लिमिटेड कंपनी ने हाइजीन रेंज के उत्पादों के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों किसे नियुक्त किया है? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि इमामी लिमिटेड कंपनी ने हाइजीन रेंज के उत्पादों के लिए जूही चावला को अपना ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है। जूही चावला भारतीय अभिनेत्री है। क्वेश्चन में बात हुई है इमामी की, तो इमामी भारतीय कंपनी और यह ब्यूटी और ब्यूटी केयर प्रोडक्ट्स बनाती है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर को हुई थी। इसका मुख्यालय कोलकाता में है। इसके संस्थापक हैं राधे श्याम अग्रवाल और राधे गोयंका। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्मार्ट राशन कार्ड योजना को शुरू किया है? तो दोस्तों किस राज्य ने शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि पंजाब राज्य सरकार ने स्मार्ट राशन कार्ड योजना को शुरू किया है। स्मार्ट राशन कार्ड योजना में राज्य के लोगों को रियायती दरों पर राशन उपलब्ध कराना है और इस योजना के तहत राज्य के लोगों को किसी भी राशन डिपो से राशन ले सकेंगे। क्वेश्चन में बात हुई है पंजाब राज्य की, तो इसकी राजधानी चंडीगढ़ है। यहाँ के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह है। यहाँ के गवर्नर विजेंद्र पाल सिंह बदनौर है। पंजाब के तीन पड़ोसी राज्य हैं, तो ये तीन पड़ोसी राज्य राजस्थान, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश है। पंजाब का राजकीय पशु काला हिरण है, राजकीय पक्षी बाज है, राजकीय वृक्ष शीशम है और दोस्तों पंजाब का एक पड़ोसी देश है, तो ये पड़ोसी देश पाकिस्तान है। पंजाब का मुख्य न्यायाधीश रविशंकर झा है। और पंजाब की लोकसभा से तेरह सीटें हैं, राज्यसभा से सात सीटें हैं और विधानसभा से एक सौ सत्रह सीटें हैं। अगला क्वेश्चन है, केयर रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत तक सिकुड़ने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों कितने प्रतिशत तक सिकुड़ने का अनुमान लगाया गया है? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि केयर रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी 8.2 प्रतिशत तक सिकुड़ने का अनुमान लगाया गया है। क्वेश्चन में बात हुई है जीडीपी क्या है, तो दोस्तों जीडीपी की फुल फॉर्म होती है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसे हिंदी में कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद। और दोस्तों किसी निश्चित चालू वित्त वर्ष में किसी राष्ट्र द्वारा उत्पादित समस्त वस्तुओं व सेवाओं के कुल मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। क्वेश्चन में बात हुई है केयर रेटिंग्स की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है credit analysis and research limited. इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है। इसके एमडी एंड सीईओ हैं अजय महाजन। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान शुरू किया है? तो दोस्तों किस राज्य ने शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि महाराष्ट्र राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान को शुरू किया है। मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान का उद्देश्य कोरोना महामारी को नियंत्रित करने और मृत्यु दर को कम करना है। क्वेश्चन में बात हुई है महाराष्ट्र राज्य की, तो इसकी राजधानी मुंबई है। यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं। यहाँ के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी है। यहाँ के मुख्य न्यायाधीश दीपंकर दत्ता है। महाराष्ट्र का राजकीय पशु गिलहरी है, राजकीय पक्षी कबूतर है और राजकीय वृक्ष आम है। महाराष्ट्र राज्य के छह पड़ोसी राज्य हैं, तो ये छह पड़ोसी राज्य गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और गुजरात है। महाराष्ट्र के लोकसभा से 48 सीटें हैं, राज्यसभा से उन्नीस सीटें हैं और विधानसभा से दो सौ अट्ठासी सीटें हैं। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई शहर में स्थित है। भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state bank, bank of India, central bank of India, union bank of India, Axis bank, HDFC bank, ICICI bank, Yes bank, Kotak Mahindra bank, SEBI और एनएसई, बीसीसीआई, बीएसई इन सभी का मुख्यालय मुंबई शहर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने एमएसएमई को सहायता प्रदान करने के लिए सिडबी के साथ समझौता किया है? तो दोस्तों किसने समझौता किया है? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि राजस्थान राज्य ने एमएसएमई को सहायता प्रदान करने के लिए सिडबी के साथ समझौता किया है। एमएसएमई का मुख्य उद्देश्य राज्यों में उद्योगों को बढ़ावा देना है। क्वेश्चन में बात हुई है सिडबी की, तो इसकी फुल फॉर्म होती है small industry development bank of India.
इसे हिंदी में कहते हैं भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। इसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुई थी। इसका मुख्यालय लखनऊ जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में है और लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। यहाँ के चेयरमैन एंड एमडी है मोहम्मद मुस्तफ़ा। क्वेश्चन में बात हुई है राजस्थान राज्य की, तो राजस्थान की राजधानी जयपुर है। यहाँ के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत है। यहाँ के गवर्नर कलराज मिश्रा है। यहाँ के मुख्य न्यायाधीश इंद्रजीत मोहंती है। राजस्थान के पांच पड़ोसी राज्य हैं, तो ये पांच पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और पंजाब है। राजस्थान की लोकसभा से 25 सीटें हैं, राज्यसभा से 10 सीटें हैं और विधानसभा से 200 सीटें हैं। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार का रेगिस्तान ये भी राजस्थान में स्थित है। कर्क रेखा भारत के राजस्थान राज्य से होकर गुजरती है और कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से होकर निकलती है। तो ये 8 राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक कंपनी ने वैश्विक व्यापार समूह का निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों किसे निदेशक नियुक्त किया है? इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि फेसबुक कंपनी ने वैश्विक व्यापार समूह का निदेशक अरुण श्रीनिवास को नियुक्त किया है। क्वेश्चन में बात हुई है फेसबुक की, तो फेसबुक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। इसकी स्थापना 2004 में हुई थी। इसका मुख्यालय कैलिफोर्निया यूएसए में है और इसके सीईओ हैं मार्क जुकरबर्ग। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला कोरोना विषाणु प्रशिक्षण सुविधा केंद्र किस हवाई अड्डे में स्थापित किया गया है? तो दोस्तों कहाँ पर स्थापित किया गया है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि भारत का पहला कोरोना विषाणु प्रशिक्षण परीक्षण सुविधा केंद्र इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हवाई अड्डे में स्थापित किया गया है। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डा जो कि दिल्ली में स्थित है, विदेशों से आने वाले यात्रियों को कोरोना टेस्ट होगा, जिसके लिए एयरपोर्ट पर लैब स्थापित कर दी गई है। फ्रेंड्स, मैंने आपको 15 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन करवाए हैं और अब मैं आपको ये सभी क्वेश्चन रिवीजन करवाने वाला हूं ताकि आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाएं और अच्छे से याद भी हो जाएं इसी वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं रिवीजन का फर्स्ट क्वेश्चन। उसी हिंदी सुगा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं जापान देश के प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक के नए कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये नियुक्त हुए हैं समीर कुमार खर्रे। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री महिला कल्याण योजना को शुरू किया है? तो यह गुजरात राज्य ने शुरू किया है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो यह 15 सितंबर को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो ये नियुक्त हुए हैं राजेश खुल्लर। अगला क्वेश्चन है, किसे Euro Money awards of excellence 2020 द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया आदित्य पुरी को।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक परिषद निकाय का सदस्य बना है? तो ये अपना देश भारत बना है। अगला क्वेश्चन है, किसने F one Tuscan grand prix 2020 का खिताब जीता है? तो ये खिताब लुइस हैमिल्टन ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, इमामी लिमिटेड कंपनी ने हाइजीन रेंज के उत्पादों के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया गया है जूही चावला को। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्मार्ट राशन कार्ड योजना को शुरू किया है? तो ये पंजाब राज्य ने शुरू किया है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, केयर रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत तक सिकुड़ने का अनुमान लगाया है? तो ये 8.2 प्रतिशत तक सिकुड़ने का अनुमान लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान शुरू किया है? तो ये महाराष्ट्र राज्य ने शुरू की है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने एमएसएमई को सहायता प्रदान करने के लिए सिडबी के साथ समझौता किया है? राजस्थान राज्य ने किया है। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक कंपनी ने वैश्विक व्यापार समूह का निर्देशक किसे नियुक्त किया है? तो यह नियुक्त किया गया है अरुण श्रीनिवास को। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला कोरोना अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला कोरोना विषाणु परीक्षण सुविधा केंद्र किस हवाई अड्डे में स्थापित किया गया है? तो ये स्थापित किया गया है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में। तो दोस्तों ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन। तो दोस्तों आप वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।